rajnagar Bihar के मिथिला क्षेत्र में madhubani जिला मुख्यालय से पंद्रह किलोमीटर की दूरी पर स्थित है एक पौराणिक और ऐतिहासिक धरोहर rajnagar palace. ये राजमहल अद्वितीय भारत या फिर यूं कहें कि इनक्रेडिबल इंडिया का जीता जागता स्वरूप है। तो आइए मैं bihar हूं के आईने के माध्यम से जानिए bihar की समृद्ध विरासत की गाथा rajnagar palace. पंद्रह सौ एकड़ में फैले madhubani के rajnagar palace का निर्माण दरभंगा रियासत के महाराज रामेश्वर सिंह ने करवाया था। इस महल के निर्माण के लिए ब्रिटिश स्थापत्य कलाकार एम ई कोर्नी की सेवा ली गई और देश में ये राजमहल अपने तरह का पहला, जी हां आपने सही सुना, अपने तरह का पहला महल था जिसे बनाने में सीमेंट का प्रयोग किया गया। महाराज रामेश्वर सिंह ने इसे अपने सपनों के महल की तरह बनवाया था। ये महल और इस राजमहल के कैंपस में स्थित ग्यारह विभिन्न मंदिर भारतीय और यूरोपीय स्थापत्य कला के संगम के बेहतरीन परिचायक हैं। दीवारों पर की गई नक्काशी, कलाकारी और कलाकृति को देखकर आप दंग रह जाएंगे। राज कैंपस में बने सभी महल और मंदिर अपनी भव्यता और खूबसूरती के दृष्टि से बेजोड़ हैं। ये लोगों को अपनी ओर अनायास ही आकर्षित कर लेते हैं। यहाँ के भव्य मंदिर और महल पर्यटकों को अपनी ओर खींच लेते हैं। भव्यता और वैभव की झलक आप यहाँ की दीवार, मेहराब और गुंबद से लेकर मूर्ति तक में देख सकते हैं। यहाँ के शिल्प और कलाकृति में आपको हर तरफ मिथिला पेंटिंग के साथ साथ देसी विदेशी दोनों शैली का अनुपम समागम देखने को मिलेगा। rajnagar में बने इस राज पैलेस को नौलखा महल भी कहा जाता है, क्योंकि आज से लगभग सौ साल पहले इस महल को बनाने में नौ लाख रुपए की लागत आई थी। मिथिला की संस्कृति और वैभव को अपने अंदर समेटे ये भव्य महल मिथिला के गौरवशाली इतिहास को आज के आधुनिक परिवेश के सामने रखता है। मिथिला में माछ अर्थात मछली को बहुत शुभ माना जाता है, इसलिए इस महल की कलाकृति में इसे विशेष रूप से उल्लेखित किया गया है। वहीं हाथी शक्ति और भव्यता का प्रतीक है, जिस कारण इस महल में हाथी की कलाकृति को भी विशेष तौर पर प्रदर्शित किया गया है।
महल के मुख्य द्वार पर चार विशाल हाथी की कलाकृति आपका स्वागत करती है। rajnagar के इस राज कैंपस का निर्माण महाराज रामेश्वर सिंह ने यूं तो अपने लिए ही करवाया था, लेकिन अपने बड़े भाई महाराज लक्ष्मीश्वर सिंह के निधन के बाद वो दरभंगा रहने चले गए। बताया जाता है कि यहां के महाराज रामेश्वर सिंह को तंत्र मंत्र से विशेष लगाव था। इसी के कारण उन्होंने इस राज कैंपस में तंत्र विद्या के आधार पर देवी देवताओं के ग्यारह मंदिर बनवाए। यहां स्थित काली मंदिर, इसके बारे में कहा जाता है कि महाराज रामेश्वर सिंह ने अपनी तंत्र साधना की पूर्ण आहुति देने के बाद ही इस मंदिर की स्थापना की थी। अठारह सौ सत्तर में बने महाराज रामेश्वर सिंह के सपनों के महल को ना जाने किसकी नजर लग गई कि महाराज के बड़े भाई श्री लक्ष्मेश्वर सिंह के निधन के बाद जब महाराज रामेश्वर सिंह दरभंगा चले गए और फिर इसी बीच उन्नीस सौ चौंतीस में भीषण भूकंप आया और उस भूकंप ने इस महल को व्यापक क्षति पहुंचाई। उसके बाद इस महल के पुनरुत्थान पर कुछ विशेष ध्यान नहीं दिया गया। आज इस महल की हालत देखकर मिथिला का गर्व चकनाचूर हो जाता है। इस नौलखा महल की जर्जर अवस्था दुख और अपमान का बोध एक साथ कराती है। आजादी के बाद से यह और उपेक्षा का शिकार होता चला गया। आजकल इस कैंपस में एक कॉलेज भी चलता है। साथ ही साथ सीमा के सशस्त्र बल एस एस बी की अठारहवीं वाहिनी का मुख्यालय भी इसी कैंपस में है। अगर इस बहुमूल्य धरोहर की सही देखभाल हो, इसे संरक्षित श्रेणी में रखा जाए, तो इसे bihar के एक प्रमुख पर्यटक स्थल के रूप में विकसित किया जा सकता है। इससे इलाके के लोगों को भी रोजगार उपलब्ध हो सकेगा। इसी आशा के साथ मैं bihar हूं ये उम्मीद करता है कि आने वाले दिनों में rajnagar palace पर सरकार और संस्थाओं का ध्यान जाएगा। bihar की समृद्धि की गाथा लिए ऐसे कई जानकारी लेकर आप तक आता रहेगा। मैं bihar हूं।